जिस दिन शरद जी की मृत्यु हुई उसी दिन दही चूड़ा का भोज था, तो क्या ये उचित था? क्योंकि हर मज़हब में है कि अगर उनके परिवार के सदस्य की मौत हो जाती है तो वो खाना नहीं खाते हैं, तो कैसे हम खाना खा लेते, कैसे हम दही चूड़ा खा लेते? ये सोच भी नहीं सकता आदमी। इंसान और इंसानियत के सोच में ये शामिल है कि एक दूसरे के साथ। सबसे बड़ी बात तो ये है कि हम तो देखे हैं कि अगर किसी मुसलमान पड़ोसी की मौत हो जाती है तो जो पड़ोसी हिंदू होते हैं उनके घर भी खाना नहीं खाया जाता और खाना नहीं बनता, और किसी हिंदू के यहाँ मौत होती है तो मुसलमान के यहाँ भी खाना नहीं खाया जाता। तो ये जो संस्कृति है इसको भी अगर राजनीति का हथियार कोई बनाते हैं तो हमको नहीं लगता है कि अब इंसान और इंसानियत के प्रति किसी की सोच रह गई कि दावत इफ्तार मेल मोहब्बत, खैर सगाली, सद्भावना और आपसी भाईचारे का एक बेहतरीन प्रस्तुतिकरण होता है इसमें। और गंगा जमुनी संस्कृति जो है उसकी मिसाल देखने को मिलती है और एक दूसरे को समझने का मौका मिलता है। धर्म धार्मिक मामलों को भी इफ्तार के तरीके को समझने का, इफ्तार में कितना धैर्य रखा जाता है, जब तक अजान नहीं हो जाती है तब तक लोग इफ्तार नहीं करते हैं, पानी नहीं पीते हैं। तो ये सब लोग एक दूसरे को धार्मिक मामलों में जब देखते हैं तो सीखते हैं और एक दूसरे के मजहबी मामलों में लोगों को आना जाना चाहिए। भारत की संस्कृति है, भारत की मिट्टी गिट्टी में जो खुशबू है ये मोहब्बत की खुशबू है और ये खुशबू हर जगह देखी जाती है। लेकिन कुछ लोगों को हर चीज़ों में मीन मेख निकालने की आदत होती है। मेल जोल के साथ पर्व मनाए तो हमको नहीं लगता है कि बिहार शरीफ जैसे मामले या सासाराम जैसे मामले देश में उन तत्वों को मौका मिलेगा जो चाहते हैं कि नफरत का माहौल खड़ा करे।
बिहार में इफ्तार पर अब सियासत हो रहा है। हालांकि बिहार में एक पारंपरिक रूप रहा है, हर एक पार्टी जो है इफ्तार का दावत देती है, चाहे वो बीजेपी रहे, RJD रहे, जदयू रहे, हिंदुस्तानी अवाम रहे या कुशवाहा जी की पार्टी रहे। लेकिन अब जो है RJD वाले कुछ लोगों को कहना है मुसलमानों का कि शायद इस बार अगर इफ्तार नहीं होता तो ज़्यादा अच्छा होता है। उसके पीछे वो कारण बताते हैं कि जो बिहार शरीफ में जो घटनाएं हुई, जो एक संवेदनशील मुद्दा था, थोड़ा इस बार जो है इसको छोड़ देना चाहिए था। हमारे साथ एजाज अहमद जी हैं, राष्ट्रीय जनता दल के प्रवक्ता हैं। कुछ लोगों का कहना है कि नहीं होना चाहिए था इस बार, थोड़ा संवेदनशील मुद्दा आ गया है, लोग परेशान हैं, वही पैसा अगर उन लोगों में दिया जाता तो ज़्यादा अच्छा था।
देखिए, सबको पता है कि दावत इफ्तार मेल मोहब्बत, खैर सगाली, सद्भावना और आपसी भाईचारे का एक बेहतरीन प्रस्तुतिकरण होता है इसमें और गंगा जमुनी संस्कृति जो है उसकी मिसाल देखने को मिलती है और एक दूसरे को समझने का मौका मिलता है। धर्म, धार्मिक मामलों को भी इफ्तार के तरीक़े को समझने का, इफ्तार में कितना धैर्य रखा जाता है, जब तक अज़ान नहीं हो जाती है तब तक लोग इफ्तार नहीं करते हैं, पानी नहीं पीते हैं। तो ये सब लोग एक दूसरे को धार्मिक मामलों में जब देखते हैं तो सीखते हैं और उस धैर्य को कहीं ना कहीं समाज के बीच में भी प्रसार प्रसार मिलता है और एक दूसरे के मजहबी मामलों में लोगों को आना जाना चाहिए। भारत की संस्कृति है, भारत की मिट्टी गिट्टी में जो खुशबू है, ये मोहब्बत की खुशबू है और ये खुशबू हर जगह देखी जाती है। लेकिन कुछ लोगों को हर चीज़ों में मीन मेख निकालने की आदत होती है। सबको पता है कि जो भी रोज़ेदार हैं, जो भी रोज़ा रखते हैं, वो शाम के वक्त में दावत इफ्तार का एहतमाम अपने लोगों के, अपने घरों में, अपने परिवार के लोगों के साथ करते रहे और करते हैं। दावत इफ्तार तो एक मतलब जो फरीज़ा है, जो तरीक़ा है, उसको हर लोग अपनाते हैं, हर लोग करते हैं। लेकिन चूँकि जो सद्भावना है, जो खैर सगाली है और जो मेल मिलाप का माहौल है, जो मोहब्बत का अब बेहतरीन जो भारतीय संस्कृति है, उसको समझने का मौका जो सामूहिक दावत इफ्तार होता है ना, उससे लोगों को समझ में आता है कि हम लोग एक दूसरे के प्रति कितना करीब है। और अगर इस तरह के मामले, हर मामले में जो मजहबी मामले होते हैं, जो धार्मिक मामले होते हैं, उसमें सभी मज़हब के लोग एक दूसरे के साथ मेल जोल के साथ पर्व मनाएँ, तो हमको नहीं लगता है कि बिहार शरीफ जैसे मामले या सासाराम जैसे मामले देश में उन तत्वों को मौका मिलेगा जो चाहते हैं कि नफ़रत का माहौल खड़ा करें। क्योंकि नफ़रत का माहौल खड़ा करने का तभी मौका मिलता है जब आप उस माहौल में उनको पनपने का मौका देते हैं।
एक खबर
और ये पनपने का मौका नहीं देने के लिए ही कहीं ना कहीं जो मजहबी रिवायत के साथ साथ जो भारतीय संस्कृति है, जो भारत की गंगा जमुनी तहजीब है, उसको बढ़ावा देने का ये बेहतरीन नमूना है।
एक खबर और आया है शायद इमारत शरिया का कि उन्होंने भी राजनीतिक दलों की इफ्तार से जो है एक तरह से किनारा कर लिया है और उनका भी एक कारण है कि वो यहाँ जो मामला हुआ इसको लेकर के।
देखिए।
और एक सवाल और है सर कि जो लोग हैं जो इसका एक तरह से कह रहे हैं कि इस बार नहीं होना चाहिए, उनका तर्क है कि दही चूड़ा का भोज भी RJD ने जो है वो कैंसिल कर दिया था माननीय शरद यादव के निधन पर।
देखिए, सभी लोगों को पता है कि किसी के यहाँ भी जब नागहानी मौत हो जाती है, जो आकस्मिक मौत हो जाती है और परिवार के जो सदस्य होते हैं वो खाना नहीं बनाते हैं। और सभी धर्मों के, सभी मज़हबों के इसमें है कि उनके यहाँ खाना नहीं खाया जाता है। तो जिस दिन शरद जी की मौत हुई, जिस दिन शरद जी की मृत्यु हुई, उसी दिन दही चूड़ा का भोज था। तो क्या ये उचित था? क्योंकि हर मज़हब में है कि अगर उनके परिवार के सदस्य की मौत हो जाती है तो वो खाना नहीं खाते हैं। तो कैसे हम खाना खा लेते, कैसे हम दही चूड़ा खा लेते? ये सोच भी नहीं सकता आदमी। इंसान और इंसानियत के सोच में ये शामिल है कि एक दूसरे के साथ। सबसे बड़ी बात तो ये है कि हम तो देखे हैं कि अगर किसी मुसलमान पड़ोसी की मौत हो जाती है तो जो पड़ोसी हिंदू होते हैं उनके घर भी खाना नहीं खाया जाता और खाना नहीं बनता।
खाना नहीं
और किसी हिंदू के यहाँ मौत होती है तो मुसलमान के यहाँ भी खाना नहीं खाया जाता। तो ये जो संस्कृति है इसको भी अगर राजनीति का हथियार कोई बनाते हैं तो हमको नहीं लगता है कि अब इंसान और इंसानियत के प्रति किसी की सोच रह गई है। इंसान और इंसानियत बड़ी चीज़ होती है और सियासत के लिए अगर कोई सियासत करना चाह रहा है तो ये अच्छी बात नहीं है। और जहाँ तक इदारे के लोगों का आने का सवाल है, हर इदारे के लोग वक्तन फ़वक्तन हर मामले में आते जाते रहे हैं। कोई बाइकाट का मामला नहीं है और कोई दूरी का मामला नहीं है। कल भी आप देखे होंगे कि माननीय मुख्यमंत्री जी का जो दावत इफ्तार हुआ उसमें खानका मुनीमिया के समीम मुनीमी साहब थे, खानका मुजीबिया के मिनहाजुद्दीन कादरी साहब थे। कल भी हमारे यहाँ दावत इफ्तार में सब लोग आएंगे। इसलिए इसको कहीं ना कहीं जो मजहबी चश्मा से लोग दिखाने का प्रयास कर रहे हैं वो भारतीय जनता पार्टी को मदद करना चाहते हैं। और भारतीय जनता पार्टी जो सियासत कर रही है उसी सियासत को अगर हम भी करेंगे तो इसका मतलब है कि भारतीय जनता पार्टी के एजेंडे को हम फुलफिल कर रहे हैं।
चलिए, तो एजेंडा पे नहीं आना है। अब भारतीय जनता पार्टी पिछले बार शहनवाज हुसैन ने खुद इफ्तार दिया था और कई लोग पहुंचते हैं और सुशील कुमार मोदी भी इफ्तार देते हैं, केंद्र के मंत्री भी इफ्तार देते हैं। लेकिन सवाल यह है कि अगर आप इफ्तार में और नवरात्र में जो है, नवरात्र में अगर आना जाना रखिएगा तो ये जो लोग जो दंगा भड़काते हैं वो ऐसी नौबत ही नहीं आएगी, क्योंकि संस्कृति जो है और जो धर्म है वो प्यार सिखाता है, दंगा करना नहीं सिखाता है। एजाज अहमद जी की एक बात बहुत अच्छी लगी कि उन्होंने कहा कि अगर आप आ करके दोनों धर्म के त्योहारों में आइएगा या किसी धर्म के त्यौहार में आइएगा तो वहाँ से अच्छी बातें ही सीख करके जाइएगा और जा करके आप जो है नफरत नहीं फैलाइएगा, प्रेम ही फैलाइएगा। तो जो लोग विरोध कर रहे हैं उनके पीछे का तर्क भी आप सुन लीजिए और जो लोग जवाब दे रहे हैं उनके पीछे का भी कारण सुन लीजिए। फिलहाल आप जनता जंक्शन देख रहे हैं।